जंगल में rakshabandhan का त्यौहार आने वाला था, उस कारण सभी पक्षी बहुत खुश थे।
कुकू, आज मैं और मेरी मम्मा मेरे मामा जी के यहाँ जा रहे हैं दूसरे जंगल, और वहाँ मेरी मम्मा मेरे मामा जी को राखी बांधेंगी और मेरे मामा जी मेरी मम्मा को अच्छे अच्छे गिफ्ट देंगे।
फिर तो आपको बहुत मजा आएगा।
परंतु तुम्हारा तो कोई मामा है ही नहीं, आप कहाँ जाओगे?
ऐसा कहते हुए जग्गू कौवा वहाँ से चला जाता है और फिर छोटा चिड़िया का बच्चा भी अपने घर चला जाता है।
मम्मा, rakshabandhan का त्योहार क्या होता है?
बेटा, rakshabandhan के त्योहार पर बहनें अपने भाइयों को राखी बांधती हैं।
मम्मा, क्या आपका कोई भी नहीं है? आपका कोई भाई नहीं है?
मेरे पास मेरा बेटा जो है, मेरे लिए मेरा बेटा ही सब कुछ है। आज आप नदी से जल्दी क्यों आ गए?
मम्मा, मैं जग्गू से खेल रहा था कि जग्गू ने बताया कि वो अपनी मम्मा के साथ अपने मामा जी के यहाँ जा रहे हैं rakshabandhan का त्योहार मनाने के लिए।
चल भी जग्गू, जल्दी जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें शाम से पहले पहले पहुंचना है। मेरा भाई मेरा इंतजार कर रहा होगा।
और मेरे लिए भी अपनी माँ के जंगल से लड्डू लाना ना भूलना।
ले आऊंगी, ले आऊंगी लड्डू भी, तुम्हें तो हर समय लड्डू खाने की ही चिंता रहती है।
मम्मा, जाते जाते कुकू से मिलकर जाएंगे। मम्मा, जब मैंने बताया कि मैं मम्मा के साथ rakshabandhan मनाने जा रहा हूँ तो वो बहुत दुखी हो गया था।
फिर गोरी कौवी और उसका बेटा वहाँ से उड़ते हैं। वो जाते जाते चिड़िया के पास रुकते हैं।
चिड़िया, अफसोस, तुम्हारा तो कोई भाई है नहीं, अगर होता तो तुम भी आज rakshabandhan मनाने जाती।
मेरा बेटा ही मेरा सब कुछ है, मैं अपने बेटे के साथ ही सभी त्योहार मनाती हूँ।
तुम्हारा तो कोई भी नहीं है, बहुत मनहूस हो तुम चिड़िया। मैं तो कहती हूँ नदी में डूब कर मर जाओ, ना तुम्हारा पति, ना तुम्हारा भाई, ना तुम्हारा बाप, ना तुम्हारी माँ, एक इस बेटे के सहारे कैसे जियोगी?
गोरी बहन, मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश हूँ और आप हर समय ऐसी बातें करके मुझे दुखी ना किया करें। फिर गोरी कौवी चिड़िया से ऐसी जलीकटी करने के बाद वहाँ से चली जाती है।
तोते यार, चिड़िया का कोई भाई नहीं है, क्यों ना इस बार हम चिड़िया के साथ rakshabandhan का त्योहार मनाएं, और चिड़िया मुझे भाई तो समझती ही है।
यार, चिड़िया आपको अपने भाई की तरह ही प्यार करती है, इसलिए आपको भी चाहिए कि अपनी चिड़िया बहन के लिए कोई अच्छा सा गिफ्ट खरीदो।
मेरे पास इतने पैसे तो हैं कि मैं चिड़िया के लिए चांदी के कंगन ले सकूं।
और राखी मैं ले आऊंगा।
ऐसा सोचकर कबूतर और तोता शहर के बाजार को जाते हैं।
भाई जी, मुझे अच्छे वाले खालिस चांदी के कंगन तो दे दें। ये कंगन बहुत अच्छे हैं, चांदी के जरूर हैं परंतु सोने के कंगन से ज्यादा सुंदर दिखते हैं।
तोता भी राखी खरीद लेता है और फिर वो दोनों वापस आ जाते हैं।
हम कल चिड़िया बहन को सरप्राइज देंगे। चिड़िया ये सब देख बहुत खुश होगी।
जंगल में रात भी हो जाती है।
मम्मा, मुझे बताए ना आपके भाई कहाँ गए? मुझे जग्गू ने बताया कि मेरे भी मामा जी होते थे।
कुकू बेटा तो सुनो, ये तब की बात है जब मैं बहुत छोटी थी। मैं और मेरा भाई अपने घर से निकले, हम नदी पर पानी पीने जा रहे थे। मैंने पानी पी लिया था और जब मेरा भाई पानी पीने लगा तो उस जालिम शिकारी ने तीर मारकर मेरे भाई को मार दिया। मैं बहुत रोई, बहुत रोई, परंतु मेरा भाई खून में लथपथ कुछ भी ना कर सका और वो शिकारी मेरे भाई को उठाकर अपने साथ ले गया।
मम्मा, मम्मा, आप तो रोने लग गईं। मम्मा चुप कर जाएं, मैं फिर कभी आपसे ऐसा सवाल नहीं करूंगा।
नहीं कुकू बेटा, कल rakshabandhan है ना, मुझे भी अपने भाई की बहुत याद सता रही थी। ऐसे वो माँ बेटा सो जाते हैं। दूसरे रोज rakshabandhan का त्योहार था। गोरी कौवी अपने भाई को राखी बांधती है।
ये राखी मैं अपने भाई के लिए सबसे महंगी दुकान से खरीद कर लाई थी। सदा खुश रहे मेरा भाई, जुग जुग जिए। और मेरी बहन भी। ये कंगन खालिस सोने के हैं, ये भी मैंने बहुत मेहनत से चुराए हैं अपनी बहन के लिए, चील के घर से चुराए हैं। आज रात ही मैं गया था अपनी बहन जी के लिए कंगन चुराने।
देख लो जग्गू, कैसे आपके मामा जी ने अपनी बहन के लिए इतनी बड़ी चोरी की। कैसे प्यार करते हैं आपके मामा जी मुझसे।
मम्मा, मम्मा, मैं भी कुछ दिन मामा जी के पास रहकर चोरियां करना सीख लूंगा।
अभी तुम छोटे हो और ये काम तो तुम्हें तुम्हारे पापा भी अच्छे से सिखा देंगे।
और मम्मा, पापा के लड्डू। गोरी बहन, लड्डू तो मैं नहीं ला सका, तुम्हें तो पता है पैसे तो मेरे पास होते नहीं, माल ही चुराना होता है, इसलिए लड्डू किसी से भी ना चुरा सका।
ये कंगन ही बहुत हैं भाई, लड्डू मैं अगली बार ले जाऊंगी। तुम्हारे जीजा जी को बहुत पसंद है माँ जी के जंगल के लड्डू। चल भी जग्गू, जाकर देखें वो छोटी चिड़िया कैसे मना रही है rakshabandhan.
मम्मा, मम्मा, वो तो अपने बेटे कुकू को ही राखी बांधेंगी और कैसे मनाएंगी।
ऐसे गोरी कौवी वापस अपने जंगल के लिए उड़ती है। कुकू और उसकी मम्मा उदास होकर नदी पर बैठे हुए थे कि वहाँ कबूतर और तोता आ जाते हैं।
चिड़िया बहन, आप यहाँ बैठी हैं, मैं आपको घर से देखकर आया हूँ।
परंतु चिड़िया खामोश थी और वो रो रही थी।
चिड़िया बहन, आप रो क्यों रही हैं?
अंकल, आज rakshabandhan है और मम्मा का कोई भाई नहीं है, बस इसलिए मम्मा रात से रो रही हैं।
रानो बहन, आप मुझे कबूतर भैया भी कहती हैं और फिर भी ऐसा कहती हैं कि आपका कोई भाई नहीं है। हमारा खून का कोई रिश्ता नहीं है, परंतु जो रिश्ता हमारा आपके साथ है वो खून के रिश्तों से भी कीमती और मजबूत है। ये ले राखी और बांधे अपने भाइयों के, मैं हूँ आपका कबूतर भाई और मैं मिट्ठू भाई।
ये सब देख चिड़िया बहुत हैरान थी। मुझे माफ करना मेरे भाइयों, मुझे नहीं पता था कि मेरे कबूतर और तोता भाई इस rakshabandhan के त्योहार पर मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगे।
फिर चिड़िया कबूतर और तोते को राखी पहनाती है। और ये कंगन चांदी के जरूर हैं, परंतु इनमें हमारा प्यार सोने से बढ़कर है।
चिड़िया बहुत खुश थी। फिर वहाँ एक पुलिस वाला पक्षी आ जाता है।
दोस्तों, यहाँ पर कोई गोरी कौवी भी रहती है। हाँ, वो सामने है उसका घोंसला, परंतु आपको उससे क्या काम है? हमें उसकी तलाश है, कोई जरूरी काम है।
फिर वो सब उस पुलिस वाले को साथ लेकर गोरी के घर की तरफ जाते हैं। गोरी भी अपने पति से अपने भाई की शोखियां मार रही थी।
चेक कर लो, खालिस सोने के कंगन हैं, मेरे भाई ने मुझे दिए हैं। ऐसा तोहफा किसी के भाई ने नहीं दिया होगा अपनी बहन को। और वो भी चोरी के कंगन, मैं बताता हूँ तुम्हें।
ऐसा कहते हुए वो पुलिस वाला पक्षी गोरी को हथकड़ी लगा देता है।
मम्मा मुझे छोड़ो, मेरा क्या दोष है? तुम्हें सब पता है, ये कंगन तुम्हारे भाई ने कहाँ से चुराए हैं।
चिड़िया, कबूतर और तोता ये देखकर गोरी से कहते हैं,
गोरी बहन देखा, मेरा कोई भाई नहीं था, भगवान ने मुझे दो दो भाई दिए हैं।
और तुम्हारे भाई ने तुम्हें चोरी के कंगन देकर तुम्हें बड़ी मुसीबत में डाल दिया।
चलो अब अब तो जेल जाकर ही बात करेंगे।
ऐसे वो पुलिस वाला गोरी को साथ ले जाता है।
पापा, वो तो अच्छा हुआ मम्मा लड्डू नहीं लाई, मामा जी मम्मा को चोरी के लड्डू भी देने वाले थे।
ये सुनकर चिड़िया, कबूतर और तोता हंसने लग जाते हैं।
जग्गू, मेरे भी अब से दो मामा जी हैं।
कालू जी, मेरे सुंदर पति, हर समय ये सूखे दाने ही लाते हो खाने को, कभी कुछ और भी ले आया करो।
तुम्हें घोंसले में बैठे बातें आती हैं, जरा खुद निकलो ना भोजन की खोज में, तो तुम्हें पता चले कि ये सूखे दाने भी इतनी आसानी से नहीं मिलते।
कालू जी, कितने प्यार से बात कर रही हूँ मैं, और तुम तो लड़ने ही लग गए। मेरी बात तो पूरी सुनो।
जी फरमाए, अब क्या फरमाइश है तुम्हारी?
वो ना मेरी बहन आई थी कल पास वाले जंगल से, वो मुझे बता रही थी कि पूर्व वाले जंगल में उल्लुओं के अंगूरों के बाग हैं और उसका पति हर रोज उसके लिए वहां से अंगूर चुरा कर लाता है। बहुत प्यार करता है मेरा जीजू जी मेरी बहन से।
तो फिर मैं क्या करूं अगर वो अंगूर चुरा कर लाता है तो?
अगर वो अपनी पत्नी के लिए ये छोटी सी चोरी कर सकता है तो तुम तो पुराने खिलाड़ी हो, तुम नहीं मेरे लिए कुछ अंगूर चुरा कर ला सकते वहां से?
मैंने अब चोरियां छोड़ दी हैं।
मेरा सुंदर पति, बस एक बार।
अगर तुम इतने प्यार से बोल रही हो तो फिर तो कुछ ना कुछ तो करना ही होगा मुझे।
मुझे पता था मेरा पति बस ऊपर से ही काला है, अंदर से तो बहुत अच्छा है, मेरी हर खुशी पूरी करता है।
लेकिन तुम मेरे साथ जाओगी, मुझे तो उस जंगल के रास्ते का नहीं पता।
गई तो मैं भी कभी नहीं। हम ऐसा करते हैं कि कबूतर को भी साथ ले जाते हैं, वो भी थोड़ा लालची है, अंगूरों के लालच में आकर साथ चला जाएगा हमारे। और फिर वो दोनों कबूतर की तरफ चले जाते हैं।
तोते यार, बहुत दिन हो गए कोई अच्छी चीज नहीं खाई, अब तो सूखे दाने भी मुश्किल से मिलते हैं।
मुझे तो कल एक अमरूद मिल गया था, वो भी आधा तो किसी बुलबुल ने खाया हुआ था, लेकिन बहुत मीठा था, बहुत मजा आया मुझे तो। तोता और कबूतर बैठे ऐसे बातें कर रहे थे कि वहां गोरी कौवी और कालू कौवा आ जाते हैं। क्या सलाह हो रही है तोते और कबूतर?
सलाह क्या करनी है गोरी, भूख से मर रहे हैं, बस यही सोच रहे थे।
इसीलिए हम आए हैं तुम्हारी तरफ। पूर्व वाले जंगल में उल्लुओं के अंगूरों के बाग हैं, लेकिन हमें तो रास्ते का नहीं पता। अगर तुम साथ चलो तो चुरा हम लेंगे और फिर बांट कर खाएंगे। कबूतर को ये सौदा अच्छा लगा और वो गोरी कौवी से कहता है,
लेकिन मैं थोड़ा दूर ही बैठूंगा, मैं अंगूर चुराने तुम्हारे साथ बाग में नहीं जाऊंगा और हिस्सा भी पूरा लूंगा।
मुझे तो स्वीकार है।
तोते यार, चलो तुम भी हमारे साथ।
मुझे तो डर लग रहा है, अगर पकड़ेंगे तो।
अंगूर चुराने गोरी और कालू ही जाएंगे, हम तो थोड़ा दूर बैठकर निगरानी करेंगे।
और फिर ऐसे तोता भी मान जाता है। और फिर तोता, कबूतर, गोरी कौवी और कालू कौवा पूर्व वाले जंगल की तरफ उल्लुओं के अंगूर चुराने निकल जाते हैं। कबूतर को तो रास्ते का अच्छे से पता था, इसलिए वो कहीं भी रास्ते में नहीं रुकते और वो सीधे पूर्व वाले जंगल पहुंच जाते हैं।
मैं और तोता यहाँ बैठते हैं और तुम चुरा लाओ, लेकिन हिस्से की बात याद है ना?
याद है, याद है, हम जाते हैं, लेकिन तुम ध्यान रखना। और फिर गोरी कौवी और कालू कौवा अंगूर चुराने चले जाते हैं।
ये तो बहुत मीठे हैं अंगूर, मैंने इतने स्वादिष्ट अंगूर पहले कभी नहीं खाए।
अच्छा ही हुआ जब मैं तुम्हारी बात मान गया, अंगूर तो सच में बहुत मीठे हैं।
कालू, तुम एक गुच्छा तोड़कर कबूतर को दे आओ और फिर बाद में हम अपने लिए तोड़ते हैं। और फिर कालू कौवा एक गुच्छा अंगूरों का तोड़कर कबूतर की तरफ जाता है।
कबूतर, हमने अपना वादा पूरा किया, लेकिन जो अंगूर हम अब लाएंगे उनमें से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा।
कालू कौवा बैठा कबूतर से ऐसे बात कर ही रहा था कि वहाँ दो उल्लू आ जाते हैं। वो कालू कबूतर और तोते को तो नहीं देखते, वो सीधे अपने बाग की तरफ जाते हैं। और गोरी कौवी तो अपने ध्यान बैठी अंगूर खा रही थी। वो उल्लू आगे, वो उल्लू आगे।
वो तो सीधे बाग की तरफ चले गए हैं। कालू, अच्छा यही है कि हम खामोशी बैठे रहते हैं, गोरी तो पिटेगी ही, अगर हम बोले तो हमारी भी पिटाई हो जाएगी। लेकिन गोरी घर जाकर मुझे छोड़ेगी नहीं।
लेकिन वो खामोश होकर बैठ जाता है।
चोरनी कहीं की, हम खिलाते हैं तुम्हें अंगूर, ये तुम्हारे बाप ने लगाए हैं।
कालू, कालू कहाँ चले गए? मुझे बचाओ इन उल्लुओं से। लेकिन कालू तो डर के मारे चुप ही रहता है और वो उल्लू गोरी कौवी की अच्छी खासी पिटाई करते हैं। बस थोड़े ही खाए थे, बस थोड़े ही खाए थे, अब छोड़ भी दो। और फिर गोरी कौवी जैसे तैसे वहां से भागती है और फिर कालू, कबूतर और तोता भी गोरी के पीछे ही उड़ जाते हैं। जल्द ही वो अपने जंगल पहुंच जाते हैं। तुम सबने अच्छा नहीं किया जो मुझे अकेले ही पिटने दिया।
गोरी, अगर हम बोलते भी तो क्या कर लेते, हम भी पिटते, बचा तो सकते नहीं थे तुम्हें उन उल्लुओं से।
कालू, तुम तो जरा घर चलो, तुम्हें पूछती हूँ मैं घर जाकर। और फिर कालू कौवा और गोरी कौवी अपने घर चले जाते हैं।
तोते, इतने मीठे अंगूर बहुत मजे के थे।
सच में कबूतर, ये तो बहुत स्वादिष्ट थे। मेरा तो मन कर रहा है कल फिर चले गोरी और कौवे को साथ लेकर।
मुझे तो नहीं लगता कि गोरी अब नाम भी लेगी अंगूरों का।
वो बहुत लालची है, तुम देख लेना वो कल फिर तैयार हो जाएगी। तुम्हें जरा शर्म ना आई, तुम्हारी पत्नी पिट रही थी और तुम छुपे बैठे रहे।
गोरी, अंगूर भी तुमने ही खाए थे, मैंने तो अभी शुरू ही किए थे कि तुमने कबूतर की तरफ भेज दिया। लेकिन गोरी, वो अंगूर बहुत मजे के थे। कल हम सुबह सुबह ही जाएंगे और उल्लुओं के आने से पहले ही अंगूर चुरा लेंगे।
और फिर रात हो जाती है और वो सो जाते हैं। दूसरे रोज वो अंधेरे ही कबूतर और तोता कालू की तरफ आते हैं।
गोरी, लग तो नहीं रहा तुम पिटी हो, अच्छी भली लग रही हो। आज का क्या ख्याल है?
कल हमें रास्ते का नहीं पता था इसलिए तुम्हें साथ ले गए थे, लेकिन आज हम अगर गए भी तो तुम्हें साथ नहीं लेकर जाएंगे। गोरी, अंगूर बहुत मीठे थे, हमारे तो मुंह से स्वाद नहीं जा रहा उन अंगूरों का।
गोरी, आज फिर इकट्ठे ही चलते हैं। आज फिर तुम और कालू चुराना और हम अच्छे से ध्यान रखेंगे और फिर कल तुम ध्यान रखना उल्लुओं का और हम चुराएंगे अंगूर।
गोरी तो खुद ही फिर से जाना चाहती थी।
लेकिन याद रखना कल तुम ही चुराओगे। अगर आज फिर से पकड़ेगे तो कहीं ऐसा ना हो कि तुम कल अपने वादे से मुकर जाओ। जो भी हो, कल हमारी बारी और हम ही चुराएंगे।
और फिर वो सब फिर से उल्लुओं के बाग की तरफ चल देते हैं। जल्द ही वो वहां पहुंच जाते हैं और फिर कबूतर और तोता वहीं थोड़ा दूर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं और गोरी और कालू अंगूरों के बाग में चले जाते हैं।
कालू तुम खाओ, आज मैं एक गुच्छा तोते और कबूतर को दे आती हूँ और फिर खाएंगे हम पेट भर के।
और फिर गोरी कौवी एक गुच्छा अंगूरों का अपनी चोंच में लेकर कबूतर की तरफ जाती है।
देख लो, पहले तुम्हें दिए हैं, ऐसा ना हो कि कल तुम्हारी बारी है और तुम अपनी बारी से मुकर जाओ। कल तुम यहाँ बैठना और मैं और तोता चुराएंगे।
और फिर गोरी वापस चली जाती है। वो कुछ अंगूर खा लेते हैं और फिर कुछ घर ले जाने के लिए तोड़ ही रहे होते हैं कि उल्लू आ जाते हैं। तोता और कबूतर तो अंगूर खा रहे थे, इसलिए उन्हें तो पता ही नहीं चलता। वो उल्लू सीधे बाग की तरफ चले जाते हैं और कालू और गोरी की अच्छे से पिटाई करते हैं। और फिर तोते का ध्यान बाग की तरफ जाता है तो कौवे और गोरी को पिटता देख कबूतर से कहता है,
कबूतर भागो, उल्लू आगे, कौवा और कौवी आज फिर से पिट रहे हैं।
और वो दोनों वहां से भाग जाते हैं।
भाई वो देखो, उनके साथी भी थे साथ, वो भागे हैं। आप हमें माफ कर दें, हम फिर से इस तरफ नहीं आएंगे। भाग जाओ, ये बाग हमारा है, अगर फिर आए तो ऐसे ही पिटाई होगी तुम्हारी।
और फिर गोरी और कालू वहां से भाग जाते हैं। कबूतर और तोता तो पहले ही अपने जंगल पहुंच जाते हैं और फिर उनके पीछे ही कालू और गोरी भी आ जाते हैं।
कालू और गोरी, ज्यादा मार तो नहीं पड़ी?
हमें छोड़ो, लेकिन कल अंगूर तुम चुराओगे, तुमने वादा किया था हमसे और हम रखेंगे ध्यान। ऐसा कहते हुए गोरी और कालू अपने घर चले जाते हैं।
तोते, अगर कल हम इनके साथ ना गए तो ये तो हमें छोड़ेंगे ही नहीं। कबूतर यार, अब वादा किया है, जाना तो पड़ेगा ही, लेकिन हम इनकी तरह लालच नहीं करेंगे, बस थोड़े थोड़े अंगूर लेकर वापस भागेंगे।
और फिर अगले रोज मुंह अंधेरे ही कालू कौवा और गोरी कौवी कबूतर की तरफ आते हैं। तोता भी वहीं था, उन्हें तो पहले ही पता था कि आज तो गोरी और कालू जरूर आएंगे, क्योंकि आज अंगूर चुराने की बारी उनकी थी। चलो भी तोते और कबूतर, तुम्हें भी तो पता चले मीठे मीठे अंगूर कैसे चुराते हैं, आज तुम्हारी बारी है। और फिर वो सब फिर से बाग की तरफ चले जाते हैं। जल्द ही वो बाग में पहुंच जाते हैं।
कबूतर, पहले हमें दे जाना और अपना वादा पूरा करना।
और फिर कबूतर और तोता अंगूरों के बाग में डरते डरते चले जाते हैं। लेकिन आज तो उल्लू पहले से ही छुपे बैठे थे।
भाई, हम रोज इन्हें ही मारते हैं, क्यों ना आज इन्हें छोड़ें और इनके साथियों को मारें जो पास में छुपे बैठे हैं। हाँ, बात तो तुम्हारी ठीक है, इन्हें भी सजा मिलनी चाहिए।
और फिर उल्लू तोते और कबूतर को छोड़कर गोरी और कालू की तरफ चले जाते हैं। गोरी और कालू अपने ध्यान बैठे हुए थे कि वो उल्लू आकर उन्हें मारना शुरू कर देते हैं। तोता और कबूतर तो ये देखकर फिर से भाग जाते हैं।
रोज उन बाग वाले पक्षियों की ही पिटाई होती है, असल चोर तो तुम हो जो बच जाते हो, हर रोज भाग जाते हो।
कालू, इसे कहते हैं जो भाग्य में हो मिलकर रहता है।